Hello friends, नमस्ते। My name is preeti और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel preeti pet lover में। तो friends, umeed krti hu ki aap sab theek honge, अच्छे से होंगे। तो friends, आज की video में हम जानेंगे कि rabbits apas main ladte kyu hain। तो friends, चलिए बिना बातें किए video को स्टार्ट करते हैं। तो friends, rabbits लड़ते हैं टेरिटरी के लिए। टेरिटरी मीन्स जैसे कि हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे अब कोई गली है तो उस गली में कुछ डॉग्स रहते हैं। अगर उस गली में अगर दूसरे एरिया के डॉग्स आ जाए तो वो जो उस गली में जो रह रहे हैं वो डॉग्स उसको मार के भगा देते हैं। तो इसी तरीके के rabbits भी होते हैं। जो rabbits होते हैं वो भी बहुत ही टेरिटोरियल टाइप के एनिमल्स होते हैं। आपने नोटिस किया होगा कई बार कि आपके जो rabbits हैं वो घर में काफ़ी सारी चीज़ों पे अपनी चिनिंग करते हैं। चिनिंग यानी थोड़ी रगड़ना, यानी उसका मीन्स है जैसे कि वो चीज़ उसकी है, यानी जैसे उसने अलमीरा पे किया अपना थोड़ी रगड़ा तो उसका मतलब है कि वो अलमीरा उसकी है। तो इसी तरीके से जो rabbits है अपना टेरिटरी को मार्क करते हैं। तो इसी तरीके से rabbits अपना एरिया बनाते हैं। तो friends, ऐसे ही अगर rabbits के एरिया में कोई आ जाते हैं तो rabbits इसलिए फ़ाइट करते हैं। तो friends, अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो जब बेरी छोटा था तो वो फ़ाइट नहीं करता था चेरी के साथ, लेकिन अब जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा है, उसमें हार्मोन्स चेंजेस हो रहे हैं, वो मैच्योरिटी गेन कर रहा है, तो वैसे वैसे अब वो चेरी से फ़ाइट करता है। इसलिए हम चेरी को सेपरेट रखते हैं और बेरी को सेपरेट रखते हैं। तो friends, अब बात कर लेते हैं कि rabbits में जो जेंडर होते हैं तो किस जेंडर में rabbits की ज़्यादा फ़ाइट होती है। तो जो मेल मेल rabbits होते हैं उनके फ़ाइट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। friends, जो rabbits fight करते हैं तो इतना ज़्यादा वो फ़ाइट करते हैं कि वो एक दूसरे की जान तक ले सकते हैं। friends, अगर दो फीमेल rabbits हों तो दो फीमेल rabbits के फ़ाइट करने के भी कम चांसेस होते हैं। अगर मेल फीमेल हो तो उनके भी फ़ाइट करने के कम चांसेस होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके rabbits fight ना करें तो आप अपने rabbits का न्यूटर और स्पे करवा सकते हैं। न्यूटर हम मेल rabbits के लिए करते हैं और स्पे हम फीमेल rabbits के लिए करते हैं। ये एक तरह की सर्जरी है जो rabbits में की जाती है। ये सर्जरी करवाने के बाद rabbits के बिहेवियर में काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं। जैसे कि आपने नोटिस किया होगा कि मेल rabbits जो होते हैं वो कहीं पे भी किसी पे भी वो यूरिन स्प्रे कर देते हैं। खासकर जब मल्टीपल rabbits हों तो rabbits यानी मेल rabbits जो है वो ज़्यादा यूरिन स्प्रे करता है। तो ये भी जो यूरिन स्प्रे करने की आदत है काफ़ी हद तक कम हो जाती है। friends, बात रही फ़ाइट की, तो जो rabbits में फ़ाइट करने की आदत है तो वो 99% कम हो जाती है। ये तो नहीं कह सकती कि 100%, लेकिन I am sure 99% कम हो जाती है। friends, अगर आपको न्यूटर और स्पे के बारे में नहीं पता है तो आप रिसर्च कीजिए, आपको पता चल जाएगा। अगर आपको सर्च करने के बावजूद भी नहीं पता चल रहा है तो आप मेरे वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, मैं वीडियो ज़रूर बना दूँगी।
तो आई होप friends आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो friends मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye friends, thanks for watching.